Hey Game Changers, आज हम बात करेंगे एक ऐसी powerful चीज के बारे में, जिसे समझ के अगर आप अच्छे से apply करें, तो आप छोटे से step लेके बहुत बड़ी चीज़ें अचीव कर सकते हैं, आप अपने से कहीं ज्यादा smart और talented लोगों से आगे निकल सकते हैं, यह आपको health, wealth, relationship, हर चीज में help करेगा, दोस्तों यह powerful चीज है compound effect, जिसके बारे में Einstein ने भी यह कहा, compound interest दुनिया का आठवा आजूबा है, और compounding दुनिया की सबसे powerful चीज है, जो इसे समझता है, वो इसे earn करता है, और जो इसे नहीं समझता, वो इसे pay करता है, आगर Einstein इसे दुनिया की सबसे powerful चीज क्यो मानते थे, यह समझने के लिए यह पूरी वीडियो जरूर देखें, तो चलिए शुरू करते हैं, दोस्तों कहते हैं कि किसी बाश्या ने जब Chase गेम खेली, तो उसे वो गेम इतनी पसंद आ गई, कि उसने Chase के creator को बुला के यह कहा, कि बोलो तुम्हें क्या चाहिए, उस creator न मेरी insult की है, अगर तुम्हें कुछ चाहिए था, तो तुम हीरे जवारात मांगते, तो उस creator ने कहा, नहीं बाश्या सलामत, मेरे लिए बस इतना ही काफी है, तो उस बाश्या ने अपने सिपाईयों को order दिया, कि चावल के यह दाने गिनके उसे दे दिये जाएं, कुछ दि देखते हैं, कि एक कैसे possible है, चेस की game में total 64 squares होते हैं, तो पहले square पे एक दाना, जिसे हर अगले square पे double करना है, दूसरे पे 2, 3rd पे हुए 4 दाने, 4th पे हुए 8 दाने, और 5 पे सिरफ 16 दाने, इसी तरह हम अगर 64th और last square पे आएं, तो ये बनेंगे rice के इतने दाने, जो मु जानती है, 300 trillion dollars, यानि इस पूरे planet earth पे जितनी wealth है उतनी, तो अब समझ आया आपको, कि वो बन्दा कोई बेवकूफ नहीं था, बलके बहुत ही intelligent था, जो compounding के power को सही से समझता था, वो सिर्फ कुछ चावल के दाने नहीं, बलके दुनिया की पूरी wealth मांग रहा था, basically compound effect, ज यह basically एक ऐसा process है, जिससे आप अपने कमाय हुए return पे भी और return कमा सकते हैं, जिसका impact आगे और बढ़ता जाता है, यह वैसा ही है, कि आपके किसी चीज़ के बच्चे हों, और उसके बच्चों के बच्चे भी होते जाएं, और over time मिलके यह एक बहुत बड़ा effect बन जाए, च मान लीजी अगर आप वो 30 लाख वाला option चूज करते हैं, और आपका दोस्त वो 1 रुपे वाला, 5 days बाद आपके दोस्त के पास हैं सिरफ 16 रुपे और आपके पास 30 लाख रुपे, आप अपनी नई चमचमाती गाड़ी लेके आते हैं, आपका दोस्त आपको देखके उदा पास होता रहता है, और आसपास के लोग उसे इताना मारते हैं कि अब ये बेवकूफ, तुम भी वो पहला option चूज करते, तुमारे पास भी 30 लाख रुपे होते, डे 20 पे जब बाकी सिरफ 11 दिन रहे गए हैं, आपके दोस्त के पास हैं 5,243 रुपीज, आपका दोस्त सोच क्योंकि दे 29 पे वो मेजिक रुपया बन गया है 27 लेक रुपीज, लेकिन असल जादू होता है, डे 31 पे जब वो एक रुपया बन जाता है, एक करोड़ साथ लाख रुपे से भी ज्यादा, यानि आपके 30 लाख से 3 गुना ज्यादा, और अब सारे लोग आपको दुनिया क सबसे वेवकव इनसान समझेंगे, जी हां दोस्तों, यह है compounding का power, जिसे आपके दोस्त ने तो use किया, लेकिन आप नहीं use कर पाए, compounding slowly over time एक बहुत बड़ा impact create करती है, अगर हम compounding का graph देखें, तो वो कुछ ऐसा होता है, शुरू में results बहुत slow होते हैं, लेकिन अगर हम consistent रहें, तो हमारी सारी efforts मिलके, एक बहुत बड़ा compound effect create करती है, जिसके बाद चीजें बहुत तेजी से grow करती है, लेकिन दोस्तों, इनसान बहुत बेसबरा है, इसलिए जब शुरू में results नहीं आते, तो बहुत सारे लोग quit कर लेते हैं, जैसे कोई weight lose करने के लिए, walk करना य लेकिन क्योंकि ऐसी चीज़ों का जल्दी result नहीं मिलता, हम उस compounding point से पहले ही quit कर लेते हैं, दोस्तों इस principle को हम अमारी life के हर part को improve करने में use कर सकते हैं, चलिए इस चीज़ को हम practically apply होता हुआ देखते हैं, तीनों 50,000 पर month कमाते हैं, और तीनों एक ही area में रहते हैं, तीनो नाम है शारुक, दूसरे का सलमान और तीसरे का आमिर, तीसरा दोस्त आमिर डिसाइड करता है कि वो अपनी life में थोड़ इसी positive changes लाएगा, जैसे रोजाना किसी book के 10 pages पढ़ना और अपनी daily diet से सिरफ 125 calories cut करना, वहीं दूसरे दोस्त सलमान कुछ poor choices make करते हैं, वो एक बहुत बड़ा टीवी ले आते हैं, और रोजाना उस पे अपना favorite program देखना शुरू कर देते हैं, वो रोजाना टीवी देखते हुए, थोड़े chips और chocolates भी खाते हैं, वहीं उनके दोस्त शारुक, अपनी life में कोई भी changes नहीं लाते, और जैसे life चल रही है, वैसे ही चलने देते हैं पांच महीने बाद, तीनों में कुछ खास difference नहीं है, तीनों का weight भी same है, बस आमिर थोड़ा books read करता है, और सलमान टीवी देखता है, और शारुक जैसा चल रहा था वैसा ही चलने देता है, एक साल गुजरने के बाद भी तीनों में कोई खास difference नहीं आता, लेकिन 31 months गुज लिया है, वहीं सलमान ने रोज़ाना 125 calories ज्यादा खाके 33 pounds weight gain कर लिया है, और शारुक अभी पहले जैसे ही है, लेकिन दोस्तों असल difference तो body में नहीं, बलके उनके brain में आया है, जहां आमिर अब तक 1000 घंटे book reading और self improvement की चीज़ें सुन चुके हैं, और उसी knowledge को apply करके उन्हें प्रोमोशन भी मिल गया है, और उनकी salary भी बढ़ गई है, वहीं सलमान अपनी job से नाखुश हैं, और उनकी अपनी बीवी से भी अन्बन हो गई है, और शारुक अभी भी सिर्फ 50,000 ही कमा रहे हैं, तो दोस्तों देखा कैसी चीज़ें over time compound होके इतना बड़ा difference create कर सकती हैं दोस्तों overnight success जैसा कुछ नहीं होता, हम बस दूसरों को कामयाव होते या famous होते देख के यही सोचते हैं, कि यार ये तो overnight कामयाव हो गया, लेकिन ऐसा नहीं है, उसके पीछे उनकी पूरी life की मेहनत होती है, जो थोड़े time में compound होके उन्हें star बना देती है, अगर मैं आपको इसको use करने का एक formula बताऊं, तो दोस्तों वो ये है कि छोटी और smart choices make करें और consistent रहें, over time आपको result जरूर मिलेगा, अपने आपको autopilot पे ना छोड़ें, अपनी life के decisions खुद make करें, तो ये बाते मैंने आपको Darren Hardy की book The Compound Effect से बताई हैं, दोस्तों अगर आप लाना चाहते हैं positive changes, तो हमारे इस channel को जरूर subscribe कीजिए और bell के icon को दबाईए, ताकि आपकी life में हर week ये positivity का घंटा बचता रहे